नमस्कार दोस्तों, मैं गणेश देवांगन मेरे YouTube channel Rani tailor and designer में आप लोगों का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का जो वीडियो है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के अपने इस वीडियो में मैं आप लोगों को कटोरी ब्लाउज कटिंग करने का एक ऐसा फार्मूला बताऊंगा जिससे कि आप किसी भी साइज़ के ब्लाउज की कटिंग कर सकते हैं। यानी कि हमको कोई भी साइज़ का कटोरी ब्लाउज की कटिंग करना है तो हमको इसमें कटोरी नापने की आवश्यकता नहीं है। इस फार्मूले से आप सभी साइज़ के ब्लाउज की कटिंग कर सकते हैं। जैसे कि हम 36 इंच की ब्लाउज की जब कटिंग करते हैं तो हम उसमें साढ़े पाँच इंच की कटोरी लगाते हैं। चौंतीस इंच साइज़ की हम ब्लाउज की कटिंग करते हैं तो उसमें हम सवा पाँच इंच की कटोरी लगाते हैं। तो इस फार्मूले की सहायता से आपको कटोरी याद रखने की या नापने की आवश्यकता नहीं है, आप डायरेक्ट कटिंग कर सकते हैं और कटिंग करने के बाद आपका बिल्कुल परफेक्ट कटोरी निकलेगा, इस बात की मेरी गारंटी है। तो दोस्तों आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे इस वीडियो को पूरा देखिए और साथ ही साथ आप लोगों से कहना चाहूँगा, अगर आप मेरी वीडियो को पसंद करते हैं और मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को दबाएं, जिससे कि ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आप लोगों को मिलती रहे। दोस्तों वैसे मेरी पूरी कोशिश यही रहती है कि मैं आप लोगों को बहुत ही कम समय में और बहुत ही आसान तरीके से ब्लाउज की कटिंग बता सकूँ। तो चलिए दोस्तों अब हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए ब्लाउज कटिंग करने के लिए सबसे पहले तो हमें किन किन नाप की आवश्यकता पड़ेगी उसका मैंने एक लिस्ट बना लिया है। अभी मैं जो नाप आपको बता रहा हूँ, आप चाहे तो इसे बॉडी नाप भी समझ सकते हैं या फिर कपड़े का नाप भी समझ सकते हैं। मैं आपको सिर्फ फार्मूला बताने के लिए ये एक मेजरमेंट आपको बता रहा हूँ। तो लंबाई मैं इसमें ले लेता हूँ चौदह इंच, शोल्डर इसका ले रहा हूँ मैं साढ़े दस इंच क्योंकि मैं डीप गले में ब्लाउज कटिंग करूँगा। सीना इसका ले लिया हूँ छत्तीस इंच, कमर इसका ले लिया हूँ अट्ठाईस इंच, सामने गला छः इंच, पीछे गला दस इंच, आस्तीन की लंबाई मैं ले लिया हूँ पाँच इंच और इसकी मोहरी मैं ले लिया हूँ इसका दस इंच। ये जो नाप है मैं इसी नाप के अकॉर्डिंग आपको इस फार्मूला बताऊंगा, लेकिन ये फार्मूला आप सभी साइज के ब्लाउज के लिए यूज़ कर सकते हैं, आपको इसमें कटोरी नापने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो सबसे पहले तो मैं ब्लाउज़ की लंबाई लूँगा। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, मैं इसमें सामने पल्ला और पीछे पल्ला एक साथ कटिंग कर रहा हूँ। ये हमारा सामने का पल्ला रहेगा, ऊपर वाला हिस्सा, और नीचे वाला जो हिस्सा है वो पीछे पल्ला रहेगा। मैंने इसको डबल फोल्ड में लिया हुआ है। अब आते हैं सबसे पहले हम लंबाई में। तो लंबाई चूँकि चौदह इंच है तो मैं इसमें एक इंच यानी कि सिलाई मार्जिन ऐड कर रहा हूँ, यानी पंद्रह इंच में, और इस साइड भी मैं एक निशान पंद्रह इंच में लगा लेता हूँ और इसको मैं स्केल से खींच लूँगा। आप ध्यान रखेंगे स्केल से ही सीधी लकीर का उपयोग करें, टेप से नहीं। अब आते हैं हम इसके शोल्डर में। क्योंकि शोल्डर इसका साढ़े दस इंच है तो साढ़े दस इंच का हाफ होगा हमारा सवा पाँच इंच। तो मैं सवा पाँच इंच में देखिए ये निशान लगा रहा हूँ और एक सवा पाँच इंच में मैं यहाँ पर भी आगे निशान लगा लेता हूँ।
दोस्तों मैं इसमें साथ ही साथ गले का फैलाव का भी निशान लगा लेता हूँ। मैं इसमें ढाई इंच ले रहा हूँ गले का फैलाव, छत्तीस इंच सीना है। क्योंकि मैं पहले भी आप लोगों को बता चुका हूँ कि गले का फैलाव कोई इशू नहीं करता। अगर आप शोल्डर और पाइपिंग अच्छे तरीके से लगाते हैं तो आपको कभी भी गला आपका उतरेगा नहीं। और एक चीज़ और ध्यान रखेंगे आप कि जब भी आप शोल्डर दबाते हैं, यानी कि ऊपर शोल्डर सिलाई करते हैं, तो इसको आप पौन इंच दबाइए, क्योंकि हमने सिलाई मार्जिन एक इंच दिया था तो इस साइड हमारा पाव इंच दबेगा नीचे की ओर और इस साइड हमारा पौन इंच। इस बात का आप ध्यान रखेंगे। तो सबसे पहले हम अब इसमें आर्म होल का निशान लगा लेते हैं। क्योंकि 36 इंच इसका सीना है तो मैं इसमें इसको आर्म होल ले रहा हूँ साढ़े पाँच इंच। कई सब्सक्राइबर मुझसे पूछते हैं कि सर आप आर्म होल छोटा कटिंग करते हैं, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आर्म होल हमेशा आप छोटा ही कटिंग करिए। सिलते वक्त अगर आपको आर्म होल छोटा होता है तो आप उसमें कटिंग करके उसको बढ़ा सकते हैं। अब आते हैं हम इसके सीना में। तो सीना मैं इसका ले रहा हूँ छत्तीस इंच। छत्तीस इंच का एक चौथाई होगा हमारा नौ इंच, ये नौ इंच में, और डेढ़ इंच हमारा सिलाई मार्जिन जो ढीला वो टाइट करने के काम आता है। और इस साइड में ले रहा हूँ इसको सात इंच, क्योंकि अट्ठाईस इंच हमारा इसका कमर है तो एक चौथाई होगा सात इंच। और एक इंच मैं ले रहा हूँ जो बैक पोर्शन में डॉट पड़ता है उसके लिए मार्जिन, और डेढ़ इंच मैंने ऊपर लिया था मार्जिन, वैसे मैं डेढ़ इंच नीचे भी मार्जिन ले रहा हूँ। मैं इसमें मार्जिन में भी निशान लगा रहा हूँ जिससे कि आपको समझने में परेशानी ना हो। अब आते हैं हम गले में। चूँकि ये सामने पोर्शन कटिंग कर रहे हैं तो सामने गला हमारा छः इंच है, तो मैं इसको साढ़े छः इंच में निशान लगा लेता हूँ। मैं इसमें गोल गला ड्रा कर रहा हूँ, आप अपनी पसंद के अनुसार इसको ले सकते हैं। अब आते हैं हम इसके आर्म होल में। तो आर्म होल की फिटिंग अच्छी लेने के लिए मैं तिरछी लकीर ऐसा खींचता हूँ और देखिए मैं इसका कर्व कैसे ले रहा हूँ। वैसे भी मैंने आप लोगों के लिए अलग से एक वीडियो बनाया हुआ है कि आर्म होल की परफेक्ट फिटिंग कटिंग कैसे करते हैं। देखिए यहाँ से आप एक इंच नाप लीजिए, ये सामने पल्ले की गहराई होगी और पीछे पल्ले की गहराई के लिए हम थोड़ा ऊपर से ऐसा लेते हुए इसको ला के हमको लास्ट में जहाँ पर हमने नौ इंच का निशान लगाया था वहाँ मिला लेना है। ये देखिए ये हमारा बिल्कुल परफेक्ट आर्म होल की शेप तैयार हो गया है। अब आते हैं हम इसके योग पट्टी में। छत्तीस इंच सीना है और लंबाई हमारी चौदह इंच है, तो मैं इसमें बारह इंच में योग पट्टी का निशान लगा रहा हूँ और इस साइड भी मैं बारह इंच में इसका योग पट्टी का निशान लगा रहा हूँ। अब इसको मैं सीधा स्केल से खींच लेता हूँ।
ये ऐसे। ये तो फ्रेंड्स ये तो नॉर्मल होता है ये। अब मैं आपको बताऊंगा कि सभी साइज के लिए क्या फार्मूला है ये। तो देखिए हमने 36 इंच सीना लिया था, तो हमने यहाँ पर इसको नापा था 9 इंच। तो आप 9 इंच को 3 से डिवाइड कर लीजिए, तो ये 9 इंच का से 3 इंच डिवाइड करेंगे तो हमारा आएगा 3 इंच। वैसे ही दोस्तों अगर सीना जितना भी रहता है, जैसे 34 इंच सीना है मान लो, तो हम यहाँ पर 8.5 इंच लगाते हैं निशान, तो 8.5 इंच इंटू थ्री, सॉरी 3 से डिवाइड करना है हमको, कोई भी साइज हो। अगर हम 38 इंच सीना लेते हैं तो यहाँ हम निशान लगाएंगे 9.5 इंच, तो 9.5 इंच को हम 3 से डिवाइड करेंगे। ये बात का ध्यान रखेंगे। तो देखिए मैं अभी 36 इंच का सीना ले रहा हूँ, तो मैं इसके 3 से डिवाइड किया है तो ये हमारा 3 इंच आया हुआ है। अब 3 इंच हमको इसको 3 भागों में बांटना है। यहाँ पर हिस्से को देखेंगे, जहाँ पर हमने योग पट्टी का निशान लगाया है उसमें 3 हिस्से में, जैसे ये 3 इंच, ये 3 इंच और एक 3 इंच ये। देखिए मैंने 3 जगह इसका निशान लगाया हुआ है। आपका जो भी सीना से 3 इंच में जो डिवाइड करने में जो भी आपका आता है, जैसे कि मैं इसको अभी डिवाइड करूंगा तो ये हमारा करीब करीब पौने तीन इंच करीब आएगा। तो पौने तीन इंच यहाँ, फिर पौने तीन इंच यहाँ, यहाँ से यहाँ, फिर यहाँ से यहाँ पौने तीन इंच, मतलब जो भी हमारा सीने में हमने निशान लगाया है वन साइड में एक चौथाई हिस्से का, उसको 3 भागों से हमको डिवाइड करना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर निशान लगा लिया है, तो ये हमारा है 3 हिस्सों में हो गया। अब देखिए अब कटोरी क्या करना है, तो फ्रेंड्स हमको ये जो दो, दो भाग हैं ये हमारी कटोरी बनेगी। तो ये हमारा आ रहा है 2 भाग 6 इंच, तो हमको 6 इंच में भी हमको यहाँ पर ऐसा एक निशान लगा लेना है और इस साइड हमको 2 इंच में निशान लगाना है, जैसे मैं हमेशा यहाँ से लेता हूँ। मैं आपको बताना चाहूँगा अगर 40 इंच सीना से ऊपर आता है तो इसको हमको 2.25 इंच में निशान लगाना है। कहाँ से? यहाँ पर से। अगर 40 इंच के नीचे है तो इसको हमको निशान लगाना है 2 इंच में। और वैसे ही हम इस साइड से इसको निशान लगा लेंगे 5 इंच में, ये 5 इंच में। अब इसको मैं स्केल से सीधा खींच लेता हूँ और इस साइड मैं इसको राउंड शेप ले लेता हूँ कटोरी का। तो ये देखिए ये कटोरी का हमारा परफेक्ट शेप रेडी हो चुका है। मैंने आपको बहुत ही आसान तरीके से बताया। अगर फिर भी समझ में नहीं आता तो आप इस वीडियो को रिवाइंड कर सकते हैं, क्योंकि इसमें हमको हर साइज में कितना हमको कटोरी रखना है ये हमको याद रखने की आवश्यकता नहीं है। सीना से वन साइड मतलब एक चौथाई सीना से हमको 3 से डिवाइड करना है और 3 भागों में बांट के 2 भाग को हमको कटोरी बनानी है। तो ये हमारी कटोरी बन गई है। अब हमें क्या करना है, इसका मेन डॉट पॉइंट लेना है। जैसे हम बाकी ब्लाउजों में लेते हैं, 1 इंच में आप ऐसा निशान लगा लीजिए और इस साइड से हमको निशान लगाना है फ्रेंड्स 2 इंच में।
और इधर लगाना है हमको निशान पौन इंच में। अब इसको ऐसा कर्व लेते हुए हल्का सा, तिरछा नहीं लेना है, हल्का सा राउंड शेप लेते हुए इसको लाके यहाँ पर मिला लेना है। तो ये देखिए हमारा ब्लाउज का ड्रा रेडी हो गया है। अब हम इसको कटिंग करके अलग कर लेते हैं। ये हमारा सामने पल्ला है, ये बैक पल्ला है। बैक पल्ले में हम 10 इंच गला कोई भी शेप लेके कटिंग कर सकते हैं। अब आते हैं हम सामने पोर्शन में। तो देखिए ये सामने पोर्शन है। अब इसको हम सारे पार्ट को अलग-अलग कट करके निकाल लेते हैं। ये देखिए कट के रेडी हो गया है। अब हमें कटोरी को बढ़ा के कटिंग करना है, क्योंकि कटोरी में सारा डॉट पॉइंट और सारे मार्जिन हमको ऐड करके कटिंग करना है। तो उसके लिए हम सबसे पहले अलग से एक पेपर ले लेते हैं। ये देखिए, और इसको फ्रेंड्स हमको इसको एज इट इज़ जैसा ये है, ये देखिए जैसा ये है हमको वैसे ही इसको कॉपी कर लेना है। उसके बाद हम इसमें भी एक इंच का यहाँ पर ऐसा ड्रा कर लेंगे। अब देखिए अब क्या करना है, तो आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि अगर आप इस फार्मूले से कटिंग करते हैं तो आपको कटोरी के दोनों साइड, इस साइड एक इंच और इस साइड एक इंच और इस साइड हमको सिलाई मार्जिन यानी कि आधा इंच और इस साइड भी हमको सिलाई मार्जिन आधा इंच लेनी है। अब इस साइड को हम स्केल से मिला लेंगे और इस साइड को हमको बिल्कुल ऐसा राउंड शेप लेते हुए जहाँ पर हमने एक इंच का निशान लगाया था वहाँ पे लाके ऐसा मिला लेंगे। ये देखिए अब क्या करना है, तो जहाँ पर हमने स्टार मार्क किया था वहाँ पर टेप रख के ये नीचे की ओर हमको ढाई इंच में ये निशान लगा लेना है और इसको लाके स्केल से ऐसा मिला लेना है, ये ऐसे, और इस साइड भी हमको स्केल से सीधा ऐसे मिला लेंगे। अब इसको हम कैंची से कट कर, कर लेते हैं। ये गया है। अब इसको हमें ऐसा डबल फोल्ड कर लेना है सेंटर में, ये ऐसे, और हमको इसमें कहीं भी कुछ और नापने की आवश्यकता नहीं है। हम यहाँ पर से देखिए, यहाँ पर से इसको डेढ़ इंच में इसका डॉट ले लेंगे, ये ऐसा, और इसको यहाँ पर से कट कर लीजिए और इसको भी यहाँ से आप कट कर लीजिए और इसको हम ऐसा फोल्ड कर लेंगे। तो ये हमारी परफेक्ट कटोरी तैयार हो गई है। ये देखिए इसका फुलाव कितना बेहतरीन आया है, पफ इसका बहुत बेहतरीन आया है। अब मैं आपको इस कटोरी को नाप के दिखाता हूँ ये कटोरी कितने इंच की है, क्योंकि हमारी कटोरी 36 इंच सीना में साढ़े पाँच इंच की रहती है। तो देखिए ये अभी हमारा है साढ़े छः इंच, यानी कि आधा इंच यहाँ सिलाई दब जाएगा और आधा इंच यहाँ पर हमने सिलाई मार्जिन लिया हुआ है, तो कटोरी हमारी इसमें रेडी साढ़े पाँच इंच की आएगी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये फार्मूला बहुत ही आसान है। इसमें आपको किस साइज के ब्लाउज में कितने इंच की कटोरी रखना है उसको याद रखने की आवश्यकता नहीं है। और हमने अगर इस साइड से आप फार्मूला कटिंग करते हैं तो इस साइड से और इस साइड से हमने एक एक इंच बढ़ाया है और इस साइड और इस साइड हमने सिलाई मार्जिन लिया है। तो चलिए मैं अब आपको आस्तीन की कटिंग करके बताता हूँ। तो आस्तीन की कटिंग करने के लिए मैंने ये देखिए डबल फोल्ड पेपर ले लिया है, ये ऐसा, और मैं इसमें सिलाई मार्जिन ले लेता हूँ। मैं इसको सादा ब्लाउज के अकॉर्डिंग यानी कि कॉटन ब्लाउज या रूबिया के ब्लाउज के अकॉर्डिंग आस्तीन का कटिंग बता रहा हूँ, तभी मैंने यहाँ पर इसमें मार्जिन लिया हुआ है। अगर आप इसमें अस्तर वाले ब्लाउज की कटिंग करते हैं तो इसमें आधा इंच के बस मार्जिन देंगे। आस्तीन की लंबाई हमारी है पाँच इंच, तो मैं इसमें साढ़े पाँच इंच में ड्रा कर रहा हूँ और यहाँ पर भी मैं साढ़े पाँच इंच ले रहा हूँ। अब इसको स्केल से सीधा खींच रहा हूँ। उसके बाद हमको ऊपर से यहाँ पर टेप रख के, जहाँ पर हमने साढ़े पाँच इंच निशान लगाया था, साढ़े तीन इंच में निशान लगाना है। आमतौर पे मुझसे कई सब्सक्राइबर पूछते हैं कि इसको कितने इंच में रखना है, तो मैं आप लोगों को पहले बता चुका हूँ, अगर हमारे ब्लाउज आस्तीन की लंबाई पाँच इंच है तो हमको यहाँ पर इसको साढ़े तीन इंच में निशान लगाना है, और उससे कम है तो हम तीन इंच में भी लगा सकते हैं और ढाई इंच में भी निशान लगा सकते हैं। अब हम आते हैं इसके मोहरी में, तो मोहरी इसकी पाँच इंच है, तो मैं इसमें पाँच इंच में निशान लगा रहा हूँ और यहाँ पर डेढ़ इंच में मार्जिन ऐड कर रहा हूँ, क्योंकि हमने ब्लाउज में भी डेढ़ इंच का मार्जिन लिया था। और यहाँ पर मैं ले रहा हूँ इसको साढ़े छः इंच और यहाँ पर भी मैं डेढ़ इंच मार्जिन ऐड कर रहा हूँ। देखिए कभी भी छोटी आस्तीन बनती है तो इस ना मोहरी से इसको हमको डेढ़ इंच बढ़ा के कटिंग करना है, ये बात का विशेष ध्यान रखेंगे, तब आपके ब्लाउज की फिटिंग में कोई भी समस्या नहीं होगी और ब्लाउज की जो सिलाई है वो भी परफेक्ट सीधे तरीके से आएगी। और हमने यहाँ पर ले लिया है इसको दो इंच में, क्योंकि यही दो इंच से हमको यहाँ पर राउंड शेप ऐसा ले लेना है। ये देखिए मैं कैसा इसका शेप ले रहा हूँ, बिल्कुल आपको ऐसे ही ये शेप लेना है। ये देखिए, इस शेप लेंगे तो आपकी आस्तीन में या आर्म होल में बिल्कुल भी झोल नहीं आएगा। और देखिए मैं इसकी गहराई भी कैसा ले रहा हूँ, बिल्कुल आपको इसी तरीके से ही गहराई लेनी है। देखिए बिल्कुल परफेक्ट शेप आया हुआ है आस्तीन का। अगर आपकी आस्तीन में कटिंग करने में प्रॉब्लम आती है तो आप इसको कंटिन्यू प्रैक्टिस करके पेपर में कर सकते हैं। तो चलिए अब हम इसको भी कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए आस्तीन भी कट के रेडी हो गया है। और एक चीज़ का ध्यान रखेंगे कि यहाँ पर हमेशा गोल बनना चाहिए। अगर यहाँ पर कॉर्नर बनेगा या नोक बनेगा तो यहाँ वाले पोर्शन में आपका उठ जाएगा। मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, हमेशा मैं आप लोगों से कहता हूँ कि ये सामने पल्ले की गहराई और ये देखिए हमारी आस्तीन की गहराई, यहाँ पर देखिए आके ऐसा, देखिए मैं कहाँ पर रखा हूँ इसको, ऐसा बिल्कुल आके मिलना चाहिए, तभी आपके आर्म होल की फिटिंग बेहतरीन आएगी। तो दोस्तों आप लोगों को यह वीडियो कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट्स बॉक्स में बताइए। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आप इस वीडियो को रिवाइंड करके देख सकते हैं या फिर मुझे मेरे व्हाट्सअप नंबर में मुझसे पूछ सकते हैं या कमेंट से पूछ सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। तो मिलते हैं अपने किसी ऐसे ही जानकारी भरे वीडियो में। जब तक के लिए take care, thank you for watching, जय हिंद।